हेलो दोस्तों चली सॉल करते हैं डिवलप्मेंट लेंज पे निमरिकल वह बेट के आराम से अपने अपने घर और आपके साथ रहेंगे आपके अपने अभिनासर तो देरगेस बात की है फटापट शुरू कर देते हैं आज का लेक्चर तो दोस्तों आज बहुत ही सिंपल तर किसा समझेंगे यह मैं आपको गैरेंटे देता हुआ आपको लेक्चर के स्टार्ट से लेकेंड तक बने रहना है चली कि वो कोई है जिसमें अभी दब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फड़ा वड़ कर दीजिए बड़ा आसान काम है अब आईए विंटर 19 के एक्जाम जोंग कॉंक्रेट मटरेल है वो M20 ग्रेड का है फिर वो स्टील F500 ग्रेड का है F500 ग्रेड का स्टील मतलब डिफॉर्मड बार है कैसा है दिफॉर्मड बार है फिर उन्होंने टाव बेड़ी दिया है 1.2 न्योटन पर mm स्क्वेर तो हमें फाइंड आउट क्या करना है यह सॉल करना तो सॉल कर लेते हैं सबसे पहले टेंशन के लिए एल्डी फॉर टेंशन बार ओके टेंशन देर्फोर एल्डी इस इक्वेल टू जिरो पॉइंट एट सेवन इंटो F5 अपॉन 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 फॉर टाव बेड़ी अब इसमें वैल्यूस पूट करना शूरू कर देते हैं 0.87 इंटो F1 कौन से ग्रेर का स्टिल है 500 तो 500 516 mm डाइमेटर दे इसका अब 4 टाव बेड़ी कितना दिया हुआ है 1.2 अब यहाँ पे देखिए टेंशन में है इसके लिए कोई दिक्कत नहीं बट डिफॉर्म बार है बार अगर डिफॉर्म रहता है तो उसका 60% क्या करते हैं क्या करते हैं क्या करते हैं टाव बीड़ी बढ़ाते हैं तो जो ओरिजनल 1.2 था उसमें 1.6 से किया है इसके पीचे रिजन यह है कि दिया हुआ स्टिल बार डिफॉर्म्ड स्टिल बार है ठीक है अब इसका क्या करना पड़ेगा सिंप्ली काल्कुलेशन नहीं तो करना पड़ेगा कर लेते हैं 0.87 into 500 into 16 divided by 4 into 1.2 into 1.6 यह मिल गया है 906.25 906.25 एन इम पहले केस का होगा है इंटेंशन अब बात करते हैं हम सेकंड केस की इन कॉम्परेशन अगर वो बार कॉम्परेशन में है तो उसकी डेवलोप्मेंट लेंग कितनी होगी बड़ा आसां निमरेकल है बस ध्यान देखके देखना ld is equal to 0.87 fy into 5 divided by 4 tau bd अब value put करते है 0.87 fy still बार 500 fe grade का है फिर उसके बाद diameter of bar 16 है divided by 4 original tau bd 1.2 है अब यहाँ पर देखिए डबल हमां का ओफर चल रहा है tau bd आपको पहले तो deformed है इसके लिए 60% बढ़ाना है फिर उपर से वो compression में भी है इसके लिए फिर 25% बढ़ाना है एक दो दोनों condition है इसके लिए दोनों से बढ़ा है therefore अगर compression में आपका स्टील बार है तो उसका development length कितना होना चाहिए देख लिए 0.87 into 500 into 16 divided by 4 into 1.2 into 1.6 into 1.25 तो 725 mm कितने होनी चाहिए 725 mm दाट सिट यह हुगा इसका एंसर विंटर 19 का इनमर कल सॉल होगा है चारो के चारो मात सबको मिल गए अब यहाँ पर अगें 16 mm यह विंटर 18 का सॉल कर रहे हैं फटाक से कर लेते हैं डामेटरे स्टिल बार का 16 mm फिर उसके बाद उसका ग्रेट जो है 415 है और उसकी डिजाइन बॉंड स्ट्रेंच दी है 1.4 न्यूटन पर एमल स्ट्रेंट फैंड आउट क्या करना है development length in compression अब यहाँ पर numerical का statement देखके कोई बच्चे conference हो सकते last में उन्होंने tension कहा है तो वो tension इसलिए यूज किया है कि उसका जो bonding strength है वो स्टिल बार जब tension में था उस ताम पर measure की गई है बट आपसे development length का पूछी है find out the development length if 16 mm 5 in compression यहाँ तक compression में है तब यह आपको find out करना है तो development length का formula le is equal to 0.87 fy into 5 divided by 4 tau bd is equal to 0.87 fy still grade 415y into 5 diameter 16 divided by 4 into original tau bd 1.4 है बट एक पहली चीज बार जो है default बार है इसके लिए 60% से बढ़ाया into उपर से यह compression में निकलना है इसके लिए 1.25 से multiply यहने 25 से बढ़ा दिया therefore development length is equal to जो भी आएगा answer आप comment कर देना आपकी calculation पर पूरा बरुसा है तो चलिए दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो comment करना अपने दोस्तों के साथ जरूर शेर करना जितने सब्सक्राइब यूज और लाइक्स बढ़ेंगे उतने ज्यादा वीडियो तेजी से आएंगे थैंक यू गाइस पर वाच्छिंग वीडियो थैंक यू सो मच